Good morning, बच्चो, आज हम अपनी grammar का एक next topic करने वाले हैं, जो की pronoun है, pronoun जैसे कि हम जानते है, pronoun बों words होते हैं, जो हम nouns की जगह पर use करते हैं, जहाँ पर हम noun को replace करते हैं, पर किसी pronoun words है, तो अब हैं हम यह sentence के थू देखते हैं, जैसे Nancy is a girl, Nancy is my sister, तो यहाँ पर हमने Nancy और Nancy word दो बार use किया है, तो अगर एक ही के इनसान के बारे में हम बार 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 सेम उसका नाम लेके बोलते रहेंगे, तो वो चीज़े सुनने में अच्छी नहीं लगती, तो हम इसके नाम को यहाँ पर replace कर देंगे, क्योंकि नैंसी एक girl है, तो हम नैंसी के नाम को she pronoun से replace कर सकते हैं, तो फिर हमारी first line क्या बनी, नैंसी is a girl, she is my sister, she is 11 years old, ऐसे हम जो बागी की sentences बनाएंगे उसमें, नैंसी के जगह पर हम pronoun यूस करेंगे, ठीक है, ऐसे नेक्स देखते हैं, राहुल is not well, तो राहुल यहाँ पर boy है, राहुल did not go out, अब यहाँ पर हमने दो-दो बार राहुल यूस की है, ठीक है, तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, राहुल को replace कर देंगे, किससे, जिससे हम boy के pronoun की जगह पर जिस वर्ड को use करते हैं, और वो हमारा he word होता है, तो हमने राहुल को यहाँ पर किससे replace कर दिया, ही से replace कर दिया, ऐसे ही next देखते हैं, अनू और अमित आफ टेस्ट टुड़े, तो यहाँ पर हमने अनू और अमित दो लोगों को use किया है, अनू और अमित आर गोई टू स्कूल, और जब हमारे पास दो, यहाँ पर हमारे पास single-single था, तो हमने he or she use किया, जब हमारे पास एक से ज़्यादा words आते हैं प्रोणाउन में, तो उसके लिए हम they word use करते हैं, तो यहाँ पर हम अनू और अमित को किससे replace कर सकते हैं? दे से, तो अनू एंड अमित, have a test today, they are going to school, जैसे हम आपने उधावले ग्जाम्पल में देखा, यहाँ पर नैंसी के लिए हमने she use किया था, क्योंकि नैंसी एक गर्ल थी, तो हमें पता है, जो हमारे feminine वाले होते हैं, उनके लिए हम she use करते हैं, जैसे कि आपने नाउन्स वाले चाक्तर में भी पढ़ा था, masculine और feminine को details में, तो जो masculine में आपके grandfather, father, prince, king, बहुत सारे जो आते हैं आपके नाउन्स, उन सब के लिए हम he use करेंगे, ऐसे feminine में हमारी mother, grandmother, princess, queen, ऐसे जो सारे हमारे नाउन्स आते हैं उनके लिए हम she pronoun use करते हैं, ऐसे हमारे प्रोनाउन होते है इट, इट जो होते हैं वो हम animals और things के लिए यूज़ करते हैं basically, जैसे डॉग, ट्री, बुक, बॉल, फ्लार, तो जो भी हमारे animals और things होते हैं उनके लिए हम हमेशा it यूज़ करते हैं यह जो he she it है हमारे singular pronouns हैं हम singular nouns के लिए यूज़ करते हैं इंको और एक हमारा है दे जैसे हमने अभी अन्नो और अमित का example किया था उसमें हमने दे यूज़ किया था तो यह हम प्लूरल चीज़ों के साथ यूज़ करते हैं जहां पर ज्यादा हमारे noun होते हैं ठीक है तो अब हम पर्सनल प्रोनाउन को डिटेल में चानेगे कि पर्सनल प्रोनाउन क्या होता है पर्सनल प्रोनाउन में थ्री टाइप्स के हमारे यहां पर पर्सन पर्सन सेकिंड पर्सन थर्ड पर्सन इसमें हम इसको three categories में divide कर देते हैं अब first person क्या होता है I मतलब मैं जब मैं अपने बारे में बात कर रहा हूं so इसमें हम singular और plural दो तरीके से इसको देखेंगे जैसे यहां पर I मतलब मैं और plural में we we मतलब हम तो हम singular और plural साथ में लेके चलते हैं क्योंकि जब मैं अपने अकेले के बारे में बात करूंगी तो मैं आये करके बोलूंगी लेकिन जब मेरे साथ और लोग जुड़ जाएंगे हम बहुत सारे हो जाएंगे तो हम वी हो जाएंगे हम तो वहां पर वी वर्ड यूज होगा ऐसे ही माइ, माइ का प्लूरल यहां पर अर आ जाएगा मी अस, माइल, आर्स, मैसेल्फ, आर्सेल्स, तो हमारे फर्स पर्स वाले प्रोणाउंस हैं ऐसे ही सेकंड पर्संड में हम क्या वर्ड यूज करते हैं यू, यू मतलब तुम, जब दो इंसान आपस में बात कर तो वह एक दूसरे से यू करके बात करेंगे क्योंकि इस बच्चे के लिए यह second person है और इस बच्चे के लिए यह second person है तो जब आप यह दूसरे से बात करेंगे तो यू word यू करेंगे तो इसके pronoun से करते हैं singular में यू plural में भी यू हम यू को singular plural दोनों जगे पर यू कर सकते हैं यूर यूर्स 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 आइस बस यहां पर जो हमारा एफ है जैसा हमने singular प्लूररल में सीखा था एफ को रिप्लेश करके हम आपर वेश एड करते हैं तो यहांपर उसका सब्सक्राइद प्लूररल फ्रम ट्रश्ट हम फशंद करें मतलग तुम्हारे बारे में बात करें हैं उस एक हमारा वेख इस villages में दो लोग बात कर और ये बात करें कि वो इंसान कैसा है तब वहां पे हम थर्ड पररसन वाले प्रोणाउ डी यूज़ करते हैं जी सिंगुलर में अगर भी वॉए और टो ही और शी यूज़ होगा लेकिन अगर कोई ठाज परसन पलूरल है स्चने लोग तो उसके लिए और यूज़ ऐसे ही हिम हर प्लूरल हो जाएगा दम स्ल्राइब हेस प्लूरल हो जाएगा देयर तो इसी तरह के से हमासे त्री जो परिष्ट रोनने सें पर्संट फसे हरा से यूझ करना पठाए कि हम कौन से प्रोणफ और कहां पर यूझे करें तो और यह पर्संब Ming調 और विचे Ellum q hr बढ यह सबसे पहले यह प्रोण्न प्रोणम इसने करते हैं जरें सब्सक्रोण में सब्सक्रोण हमारे प्रोनाउंस होते हैं I, we, he, she, they हम इन सब प्रोनाउंस को subject क्यों बोला गया है क्योंकि यह जब हम sentence फ्रेम करतें उसके बिल्कुल स्टार्टिंग में आते हैं शुरुवात में आते हैं और इनी से हमारे सेंटेंस स्टार्ट होता है इसले ही हमारे सब्जेक्ट प्रोनाउंस है ऐसे हमारे ऑब्जेक्ट प्रोनाउंस होते हैं जैसे मी अस हिम हर यह सारे हमारे प्रोनाउन ऑब्जेक्ट प्रोनाउंस इसले है है क्योंकि है हमारे sentence के last में आते हैं जो आपक की जगह पर आते हैं जैसे मी singular pronoun है us ट्लूरल प्रोनाउन है हिम और हर यह दोनों को मैं पते हैं लेकिन हिम जो है वह हम बॉइन कre Day के लिए यूजव करते हैं और घर यार्स के लिए यूजव करते हैं यह नहरा फ्लूरल प्रोनाव में आ यार्स हो यार्स घर Creating अब इसको ownership प्रोजेशन प्रोणाउन क्यों हो ले जब हमारा यह किसी और उस चीज़ पर अधिकार होता है पोजेशन होता है तब हमें प्रोणाउंस का यूज करते हैं जैसे कि यह मेरी बुक है अब यह मेरी बुक है तो मैं इसके लिए अगर में अधिकार है तो अपना अधिकार दिखाओंगे किसी भी चीज पर तो अगर और इंसान अपने बारे में बताता है जैसे वह घर उनका है तो वहां पर हमारा देयर्स वर यूज हुआ है न तो ऐसे जब आप इसी पर अधिकार दिखाते हैं चीजों पर तो हम आपर पोजिशन प्रोनाउन यूज करते हैं ऐसे हमारे रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन होते हैं जो हिमसेल्फ, हरसेल्फ, इट्सेल्फ, य जब आपको यह रिफ्लेक्ट करते हैं जहां पर सब्जिक्ट भी यह होते हैं और ऑब्जिक्ट भी यह होते हैं फॉर एक्जांप्पल तो आए लुक्ट एट माइसेल्फ मैं यहां पर यहां पर मैं खड़ी हूं और मुझे अपना ही रिफ्लेक्ट्शन सामने नजर आ रहा है तो यहां पर हम दो लोग हैं तो यहां पर दो प्रोनाउन यूज हुए एक तो आये मेरे लिए और जो मेरा रिफ्लेक्ट्शन इसम पर हमारे पास दो सेम ही चीज़े हैं ठीक है हमारा रिफ्लेक्शन हमें नजर आते हैं तो इस तरीके से हम यह चारो टोनाउंस यूज करते हूं तो अभी हमने प्रोनाउंस देखे अलग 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 अब हम एक पर अब्द ऑब्सर्व करते हूं के सेंटेंस को I like him, we like them, he likes her, she likes me अभी हमने यहां पर देखा जो हमारे ग्रीन वारे प्रोनाउंस है यह सब्जेक्ट प्रोनाउंस है और जो मैरे रेट से लिखे है हमारे अब्जेक्ट प्रोनाउंस है जैसे हमने अभी ऊपर भी देखा था कि जो सब्जेक्ट प्रोनाउं होता है उससे हमारे जो सेंटेंस से वह स्टार्ट होता है लेकिन इसका एक और काम क्या होता है जो हमारा सब्जेक्ट प्रोनाउं होता है और जो अब्जेक्ट प्रोनाउं होता है जैसे I मैं पसंद करत करते हूं उससे तो यहां पर मेरी बात बहुत अच्छन कर रहे हूं और यह इस हो रहा रहा होता है सब्धेक्ट करते हैं जिन पर रहा होता है आपे दृणल देखतेएं दूसरा से जएसे हमारे पर सेंटेंस से हमोन्टीज यूच गपने ली लउन्गी तो क्या लूंगी यहां पर आए तो यहां पर क्या वर्ड आ जाएगा पूरम को जब मैंने रिप्लेश किया तो आए वह हमारी सेम रहेगी राहुल अब राहुल हमारा अब्जेक्ट की प्लेश पे तो अब्जेक्ट वाले प्रोनाउस में हम बॉई के लिए क्या यूज करते हैं हिम तो यहां पर राहु एसे इन डेक्स्ट एक्जाम्पल देखते हैं अजय लाइक्स सिम्रन तो अजय हमारा यहां पर सब्जेक्ट की प्लेश पर तो फिर जह हम सब्जेक्ट वादे में जाएंगे और क्योंकि अजय एक बॉई है तो हम वहां पर देखेगी हम बॉई के लिए क्या यूज कर सकते है ही तो हम यहां पर क्या लिखेंगे ही सब्जेक्ट के लिए हमने यहां पर ही यूज कर दिया वह हमारी सेम रहेगी सिम्रन सिम्रन अभी हमारी ऑब्जेक्ट की प्लेश पर तो हम यहां पर देखेंगे कि ऑब्जेक्ट प्रोनाउन में से हम क्या यूज कर सकते हैं वैसे ह की अब्जेक्ट की क्लेस तो आपजेक्ट प्रोनाउंस वालियोऑ यहां पर जय से हमें पहले बटाये का गर्ल के लिए हर application करें द 언제 हमारा हर क्जा झाल के व DAVID यहां पर सब्जेक्ट की प्लेस पर और ओप्जेक्ट की प्लेस पर चेकूं जैसे कि हमने जब यहां पर sentence frame गया हमारा first क्या बढ़ रहा था I like him और यहां पर he likes हर तो जब हम यहां पर sentence frame करें तो हमें subject वह एग्रिमेंट पर ध्यान रखना है कि हमारी जो वर्ब सब हम सही तरीके से यूज कर रहे है यह नहीं ठीक है तो आज हमारा प्रोना उन्सका ही topic यही पर फिनिश ओ रहे है I am Q